Hi everyone, this is Subhashish. आज भी अगर हम लोग देखेंगे मार्केट गैप डाउन खुला ऑलमोस्ट 400-500 पॉइंट, उसके बाद रिकवरी हुआ और क्लोजिंग थोड़ा सा नेगेटिव दिया है। इन डिटेल्स के अंदर डिस्कशन करते हैं। कल भी मैंने आपको बताया था ये ओपन जहां से होगा उसी प्राइस के आसपास क्लोज कर सकता है। समवेयर अराउंड इस तरीके का कुछ कैंडल हम लोग को देखने मिल सकता है। और ऑलमोस्ट थोड़ा सा वॉलेटिलिटी ज़्यादा था नो डाउट, क्योंकि विक्स भी थोड़ा सा बड़ा था तो उसके लिए वॉलेटिलिटी भी ज़्यादा थी। ऑलमोस्ट इसी लेवल के आसपास क्लोज दिया है। इंटरेस्टिंग ये है, एक बार इसने 46,000 ब्रेक करने का कोशिश किया एंड आज डे का जो लो है उसको इसने सस्टेन किया है 45,500, इस लेवल को होल्ड किया है। तो that means हमारे लिए अभी टू प्लेस हो जाता है कि नहीं क्या मार्केट कल 46,000 के ऊपर निकलने का कोशिश करेगा। तो फर्स्ट थिंग कि नहीं मार्केट में अभी अगर हम लोग देखेंगे दो दिन से एक अच्छा खासा मोमेंटम आ चुका है। मार्केट 1500 पॉइंट नीचे गया, फिर दो पाँच सौ पॉइंट और फॉल हुआ तो 2000 पॉइंट कल फॉल हुआ, आज और 500 पॉइंट, तो कहीं ना कहीं मार्केट 2300 पॉइंट या ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के पॉइंट्स के आसपास bank nifty एटलीस्ट फॉल हो चुका है इसके आसपास। तो अभी हो सकता है कि ना थोड़ा सा हम लोग को पुल बैक देखने के लिए मिले, या फिर अगर यहाँ से फिर से कंटिन्यू करता है तो एग्रेसिव सेलिंग के लिए हाथ नहीं जाने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट में मूव आ चुका है। आज अगर हम लोग देखेंगे सेलिंग आया कल, फर्स्ट पुल बैक था, फिर से सेलिंग के लिए आया। अभी मार्केट डिसाइड करेगा क्या ये लेवल को होल्ड करना है या नहीं करना है। कल का ट्रेडिंग डे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इसलिए होता है क्योंकि कल हो सकता है अगर मेजर करेक्शन कर देता है लेट से 200 300 इस तरीके का, थोड़ा सा हम लोग मान सकते हैं कि नहीं अभी के लिए मार्केट थोड़ा सा पॉज लिया है, लेकिन मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव बन चुका है सेंटिमेंट। क्यों मैं आपको बोल रहा हूँ, फर्स्ट थिंग अगर कल let's imagine कि नहीं कुछ अगर, अ, स्टॉक्स का लेट्स से बुरा रिजल्ट आया है, let's imagine आप ये करो ये क्वार्टर का एक बुरा रिजल्ट आया है, लेट्स से सबसे खराब रिजल्ट आया है, तो that means मतलब रिजल्ट आ गया, हो गया मार्केट में, नेक्स्ट क्वार्टर के लिए फिर प्लान हो जाना चाहिए। तो that means अगर मार्केट एंटिसिपेशन कर रहा है कि नहीं ये क्वार्टर जो था प्रीवियस क्वार्टर अच्छा रहेगा या फिर जो नेक्स्ट क्वार्टर रहेगा वो अच्छा रहेगा, तो मार्केट रिकवर करना स्टार्ट कर देना चाहिए। अगर ये स्टॉक स्पेसिफिक मूव होता है तो डेफिनेटली फिर एक या दो दिन के अंदर वो मूव करना स्टार्ट कर जाना चाहिए, क्योंकि अभी मार्केट नेक्स्ट क्वार्टर के लिए वेट करेगा या वो स्टॉक नेक्स्ट क्वार्टर के लिए वेट करेगा। अगर let's say, I hope आप मेरा पॉइंट समझ रहे होंगे किस तरीके से जो न्यूज आना था वो आ चुका है मार्केट में। कल न्यूज आया, मार्केट गैप डाउन खुला, उसके बाद, अ, स्टॉक्स के कारण नीचे आया। एच डी एफ सी बैंक में आई, मैं मतलब फंडामेंटल न्यूज ज़्यादा देखता नहीं हूँ, लेकिन हाँ अगर बुरा रिजल्ट आया है नहीं आया I don't know, लेकिन अगर बुरा भी आया है तो डेफिनेटली नेक्स्ट क्वार्टर के लिए प्लान हो चुका होगा अभी कि नहीं नेक्स्ट क्वार्टर प्रीवियस क्वार्टर तो अच्छा होना चाहिए। तो that means market को आज थोड़ा सा अच्छा स्कोप था रिकवर कर जाने के लिए। ये पॉइंट पे लग रहा था कि नहीं हाँ मार्केट थोड़ा सा सस्टेन कर रहा है, अच्छा है कि नहीं कल के क्लोजिंग के ऊपर कहीं क्लोज करेगा, लेकिन गैप फिल किया 46,000 ऑलमोस्ट आधा घंटा ट्रेड किया, उसके बाद इमीडिएटली ये, अ, सेलिंग आया, तो कहीं ना कहीं सेलर 46,000 के आसपास है। तो कल का डे इसीलिए इंटरेस्टिंग रहेगा कि नहीं क्या ये forty forty five thousand nine hundred nine fifty ये लेवल अगर जाता है होल्ड कर रहा है क्या। अगर कल ये फिर से जा रहा है तो डेफिनेटली ये एक बार आ चुका है तो हो सकता है कल होल्ड करे एंड थोड़ा सा मेजर करेक्शन हम लोग को देखने मिली है। कब? जब ये 45,850, 950 इस तरीके का लेवल क्रॉस करे तो हो सकता है हम लोग को दो सौ, दो सौ, ढाई सौ पॉइंट एक मोमेंटम मिल जाए, क्योंकि वॉलेटिलिटी है तो डेफिनेटली 100-200 पॉइंट मोमेंटम मिल सकता है। व्हाट इफ अगर मार्केट फिर से कल गैप डाउन खुला, इमेजिन करो 48,600, 400 जैसे मैंने कल बताया था, अगर कल मार्केट गैप डाउन खुलता है इट्स ए सेंटिमेंट कि नहीं मार्केट में बियॉन्ड थोड़ा सा हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग और थोड़ा सा आए या फिर डीप करेक्शन के लिए आए। अगर फिर से कल गैप डाउन खुलता है दैट मीन्स मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव जोन पे आ चुका है, एवरी राइज पे थोड़ा सा सेलिंग का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। तो कल सिंपल यही है। और इमेजिन करो फ्लैट खुला, अगर फ्लैट खुला वेट एंड वॉच, क्या ये 45,500 क्रॉस कर रहा है। अगर ये 500 क्रॉस कर रहा है हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे गैप पेंडिंग है। अभी डेली चार्ट्स में अगर देखेंगे आने वाले टाइम में हो सकता है कि नेक्स्ट वीक ये आए, लेकिन यहाँ पे गैप पेंडिंग है 44,800, 48,200, ये सारे गैप पेंडिंग है, तो हो सकता है कि नहीं मार्केट थोड़ा सा अगर ये जोन पे आए तो इसी जोन के आसपास कहीं पे सपोर्ट ले। तो कल अगर मार्केट 48,500 के नीचे निकलता है, फ्लैट खुले या गैप डाउन खुले, it's a negative sign. Flat खुले या गैप डाउन खुले थोड़ा सा नेगेटिव साइन रहेगा। लेकिन अगर ये थोड़ा सा गैप अप खुलता है लेट से 850, 900 ये जोन के आसपास, थोड़ा सा ये पॉजिटिव रहेगा एंड एग्रेसिव बाई नहीं करेंगे। विल वेट 46,000 से हो सकता है कि ना हम लोग को 100 से 200 पॉइंट एक मोमेंटम मिलेगा, then will going to wait for a closing. क्योंकि क्या होगा, कल क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है एंड देन मंडे ओपनिंग भी इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि जनरली क्या होता है, लेट्स से फ्राइडे के दिन लोग कॉन्फिडेंस होके, अगर इमेजिन करो कि नहीं फ्राइडे है, लॉन्ग वीकेंड है, तो लोग अगर कॉन्फिडेंस होके जा रहे हैं कि नहीं हाँ 46,200 या फिर इस जोन के आसपास कहीं क्लोजिंग दे रहा है या फिर हायर लेवल पे क्लोजिंग दे रहा है, दैट मीन्स लोग कॉन्फिडेंस होके होल्ड करके जा रहे हैं, तो थोड़ा सा पॉजिटिव हम लोग मान सकते हैं। लेकिन अगर कल लोग कॉन्फिडेंस ही नहीं है, इन द सेंस मार्केट अगर फिर से गैप डाउन या फ्लैट खुलने के बाद ऊपर की लेवल टच किया फिर नीचे की तरफ आ रहा है और क्लोजिंग नेगेटिव दे रहा है, दैट मीन्स मेजर करेक्शन और पेंडिंग है, मार्केट थोड़ा सा और नीचे की तरफ जा सक, जा सकता है। तो हम लोग अभी प्लान में जैसे प्लान किए कि नहीं कल अगर फ्लैट खुला गैप डाउन खुला इट्स इन नेगेटिव साइन, तो हम लोग थोड़े से बड़े टारगेट के लिए प्लान करेंगे कि नहीं हाँ और डीप करेक्शन कर सकता है करके। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। स्लो एंड स्टडी हम लोग प्लान करेंगे। nifty nifty मॉर्निंग आवर के अंदर डेफिनेटली यहाँ पे सेलिंग प्रेशर था, कुछ स्टॉक्स के अंदर nifty स्पेसिफिक मतलब सेल अप आ रहे थे, फिर रिकवर भी हुए, उसके बाद इमीडिएटली फिर ये रिकवर हुआ। रिकवर होने के बाद ये गैप तो फिल नहीं किया, लेकिन हाँ क्लोजिंग बहुत अच्छे लेवल पे दिया है। bank nifty अगर हम लोग देखेंगे थोड़ा सा नेगेटिव एरिया, इस एरिया के आसपास कहीं क्लोज दिया है, डे लो के आसपास कहीं पे क्लोज दिया है, लेकिन अगर हम लोग nifty देखेंगे इट्स इन पॉजिटिव साइड। तो कल एक अच्छा पॉजिटिव हम लोग प्लान कर सकते हैं। अगर ये twenty one thousand two, five hundred के आसपास अगर क्लोज करता है या फिर इसके ऊपर निकलता है फ्लैट खुलने के बाद या थोड़ा सा गैप अप खुलने के बाद 500 520 निकलता है तो हम लोगों को एक 560 से लेकर 580 का एक टारगेट देखने मिल सकता है। 60 70 पॉइंट यहाँ पे एक मूव हो सकता है, क्योंकि एक अच्छे लेवल पे गैप पहले फिल करेगा, जैसे bank nifty फिल किया था फिल करेगा, एक अच्छा मोमेंटम रहेगा, इसको प्लान कर सकते हैं। तो कल अगर थोड़ा सा गैप अप खुला तभी हम लोग थोड़ा प्लान करेंगे 520 के आसपास एक मोमेंटम के लिए। व्हाट इफ अगर गैप डाउन खुलता है तो आप खुद सोचिए मार्केट आज बहुत टाइम तक ये लेवल को रेस्पेक्ट किया, होल्ड किया, और कुछ लोगों के पास बाइंग पोजीशन अगर होगा यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा 320 के आसपास। अगर मार्केट यहाँ पे खुलता है या फिर थोड़ा सा गैप डाउन खुलता है, लेट से तीस चालीस रुपये या पचास रुपये के आसपास अगर यहाँ पे कहीं पे गैप डाउन खुलता है, 400 के आसपास अगर कहीं गैप डाउन खुलता है पचास साठ रुपये, तो डेफिनेटली जितने लोग यहाँ पे होल्ड किए होंगे उन लोग अपना पोजीशन स्क्वायर अप करेंगे। देन यहाँ पे मार्केट फिर डिफेंड करना स्टार्ट करेगा। अगर ये लेवल फिर ब्रेक करता है फिर हम लोग को मेजर करेक्शन देखने मिल सकता है, लेकिन bank nifty ज़्यादा ईजी रहेगा। तो सिंपल ये रखेंगे, कल अगर पॉजिटिव जा रहा होगा चांसेस आर वेरी हाई कि nifty अच्छा मूव करे। अगर कल नेगेटिव जा रहा होगा तो bank nifty हम लोग कंसंट्रेट कर सकते हैं, क्योंकि bank nifty ऑलमोस्ट लो के आसपास क्लोज दिया है। अगर नीचे जाना होगा तो एक अच्छा मूव होगा। जनरली क्या होता है, हम लोग ये भूल जाते हैं कि नहीं मार्केट में अभी साइन क्या दिया है। लोग गलती ये करते हैं कि नहीं ये सोचते हैं कि नहीं हाँ एवरी फॉल पे बाई कर ले या एवरी रैली पे सेल कर ले। नहीं, मार्केट अभी हम लोग को क्या सजेस्ट कर रहा है कि नहीं मार्केट में एक डायरेक्टली गैप डाउन खुला, आज थोड़ा सा मार्केट पॉज लेने की कोशिश किया है, कल अगर फिर से ये ब्रेकडाउन कर रहा है तो हम लोग थोड़ा सा बड़े ट्रेड के लिए कैप्च करेंगे कि नहीं हाँ थोड़ा सा बड़े टारगेट मिले। लेकिन व्हाट इफ अगर मार्केट इस जोन पे खुलता है, मिडिल पे खुलता है, तो जनरली जितने लोग यहाँ पे सपोर्ट के लिए सोच रहे होंगे उन लोग एड ऑन होते जाएंगे कि नहीं हाँ यहाँ पे सपोर्ट दिख रहा है, एड ऑन हो जाएगा, तो मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव नोट में क्लोज कर सकता है। होप ये पॉइंट समझ में आ रहा होगा कि नहीं opening price going to very important कि नहीं कहाँ पे ओपन हो रहा है। अगर मार्केट नेगेटिव साइड इस साइड में ओपन हो रहा है तो डेफिनेटली कुछ लोग, जितने लोग पोजिशन आज बाइंग के लिए सोच रहे होंगे फिर उन लोग भी नेगेटिव हो जाएंगे या फिर पोजीशन सेल करने का कोशिश करेंगे। चलिए अभी हम लोग एक्सपायरी देखते हैं, सेंसेक्स का एक्सपायरी किस तरीके से होगा। बहुत ही पिक्चर परफेक्ट कैंडल, ये कैंडल एक्सपेक्टेड था, हाँ डेफिनेटली इन द सेंस मैं अगर इस तरीके का आपको बोल रहा हूँ दैट मीन्स मैं सोच रहा हूँ कि मार्केट जहाँ ओपन हुआ है उस लेवल के आसपास पे कहीं क्लोज करेगा। bank nifty nifty ऑलमोस्ट उसी लेवल के आसपास क्लोज हुआ है, नो डाउट थोड़ा सा स्पाइक लगा है, मार्केट ऊपर गया, लेकिन क्लोजिंग इस तरीके से एक्सपेक्टेशन था कि नहीं हाँ इस तरीके का मूव करेगा, बड़ा मूव एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं। कल क्या सिनेरियो है, सिंपल है, मार्केट अगर नेगेटिव साइड निकलता है 71,000 के नीचे निकलता है, यहाँ पे 180 पॉइंट के ऊपर क्लोज दिया है, अगर 71,000 के निकल रहा है थोड़ा सा हम लोग नेगेटिव ट्रेड करेंगे। एनडे का लो अगर क्रॉस कर रहा है तो डेफिनेटली हम लोग फिर सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं यहाँ से नेगेटिव के साइड। अगर मार्केट इमेजिन करो यहाँ से 71,000 के नीचे आज बहुत टाइम तक रेस्पेक्ट किया, अगर 71,000 के नीचे निकलता है तो हम लोग सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं, इसके नीचे फिर कंटिन्यूएशन। और बार बार मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर मेजर ट्रेंड आना होगा तो एक सेलअप आया, पॉज लिया, अगर कंटिन्यूएशन होना होगा कल तो बड़े टारगेट के लिए प्लान करेंगे। अगर रिवर्सल हुआ, ऐसा लेट हुआ, नो इशू, लेकिन स्कैल्पिंग करके फायदा नहीं है क्योंकि अभी वॉलेटिलिटी है, अगर ट्रेंड आ रहा है तो ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। व्हाट इफ अगर ये मार्केट ये लेवल क्रॉस करता है, अगर आप देखेंगे एग्जैक्टली गैप फिल किया उसके बाद नीचे की तरफ आ गया है, तो कल सिंपल हम लोग रखेंगे और क्लोजिंग प्राइस के आसपास एक रेंज बनाया है। कल अगर फ्लैट खुला या थोड़ा सा गैप अप इस रेंज के आसपास अगर खुला खुलेगा तो थोड़ा सा हम लोग पॉजिटिव मानेंगे। तो कल अगर मार्केट गैप अप खुलता है तभी हम लोग पॉजिटिव मानेंगे, फ्लैट या नेगेटिव खुला तो चांसेस है कि नहीं और कंटिन्यूएशन में मोमेंटम या सेलिंग के लिए आ सकता है। क्योंकि जनरली क्या होगा, अगर पैनिक सिनेरियो है या फिर लोगों को लग रहा है प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए, स्टॉक बुकिंग करना चाहिए, तो Friday is the best place. क्योंकि फ्राइडे में क्या होता है, लोग ओवरनाइट रिस्क लेके जाना नहीं चाहते हैं। तो कल का दिन डिसाइडिंग इसीलिए होगा कि नहीं अगर कल मार्केट में सेल ऑफ आया तो that means it's in it's for a major correction, क्योंकि फ्राइडे को भी लोग उम्मीद नहीं रखे हैं मार्केट से कि नहीं और करे, मतलब होल्ड करे या फिर करेक्शन करे, ऊपर की तरफ मूव करे। तो लोग सेल, सेलिंग कर रहे हैं अपना पोर्टफोलियो, डर लग के सेल करके जा रहे हैं, ये सोच कर कि नहीं ओवरनाइट हम लोग रखेंगे नहीं, पोजीशन रखेंगे नहीं, देखेंगे फिर मंडे के दिन। अगर कल कॉन्फिडेंस आता है कि नहीं गैप अप खोल के अच्छे लेवल पे क्लोज करता है, दैट मीन्स मार्केट में अभी भी पार्टिसिपेशन बाकी है, अभी भी इन द सेंस लोगों को होप है कि नहीं हाँ ये लेवल से करेक्शन अच्छे तरीके से कर सकता है। क्योंकि एक आप अगर डेली चार्ट्स के अंदर देखोगे Nifty, bank Nifty and all, almost जो ट्रेंड दिया था अगर हम लोग देखेंगे मंथली चार्ट्स के अंदर ऑलमोस्ट 50% से ज़्यादा करेक्शन कर चुका है in terms of bank Nifty and Nifty. अगर हम लोग देखेंगे ऑलमोस्ट ये एक नेगेटिव साइन बना बन रहा है अभी, और हम लोग का आई थिंक सात आठ दस दिन है। तो अगर सेलर यहाँ पे होल्ड करते हैं कि नहीं हाँ एक 21,000 के आसपास या एक इस तरीके का इन्वर्टेड हैमर बनाते हैं तो डेफिनेटली चांसेस है कि नहीं और करेक्शन आ सकता है। bank nifty अगर देखेंगे ऑलमोस्ट मोर देन 50% से ज़्यादा करेक्शन हो चुका है। तो इंटरेस्टिंग ये रहेगा कि नहीं कल क्लोजिंग कहाँ देता है। अगर क्लोजिंग पॉजिटिव साइड दिया तो देयर इज ए होप कि नहीं हाँ अभी भी अच्छा चांस है कि नहीं होल्ड कर सकता है। अगर नेगेटिव आता है तो चांसेस है कि नहीं थोड़ा सा और करेक्शन आ सकता है, क्योंकि फाइनेंशियल सेक्टर जैसे bank nifty अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे ये कंप्लीटली अभी अगर थोड़ा सा और नीचे आया तो ये कंप्लीटली फेडेड कर देगा। जो प्रीवियस बड़ा मूव हुआ था, अपसाइड मोमेंटम आया था, वो कंप्लीटली फेडेड आउट हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा फिर रिकवर करने के लिए। विल सी, अभी भी नेगेटिव सिनेरियो इतना ज़्यादा है नहीं, और अगर ट्रेंड मार्केट नीचे की तरफ जाएगा, गैप डाउन एंड ऑल खुलते जाएगा, तो हम लोग प्लान करेंगे थोड़े बड़े टारगेट के लिए। अगर ये होल्ड करके 46,000 के ऊपर या फिर 21,500 के ऊपर nifty अगर कल क्लोज करता है तो थोड़ा सा पॉजिटिविटी अभी भी बनी रहेगी। Then will see the price action on Monday, फिर हम लोग प्लान करेंगे। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोग को समझ में आ रहे होंगे। फिर चलो एक्सटेंड फिर अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.